हेलो एवरीवन, कैसे हो आप सब। उम्मीद करती हूँ आप सब बहुत अच्छे होंगे। मैं मनीषा, आज मैं आपको क्लास इलेवेंथ का चैप्टर सेकंड पढ़ाने जा रही हूँ और सेकंड चैप्टर का लेक्चर टू है ये, क्योंकि ऑलरेडी हमने एक लेक्चर जो है वो हमने पहले से ही पढ़ रखे हैं। तो मैं थोड़ा थोड़ा आपको बता देती हूँ कि लेक्चर वन में हमने क्या पढ़ा था। आ, अधिकार के बारे में पढ़ा था। जैसे कि हमारे चैप्टर का नाम है भारतीय संविधान में अधिकार। तो अधिकार क्या होता है, अधिकारों का घोषणा पत्र क्या होता है, या फिर राष्ट्रीय मानव अधिकार क्या होता है, या फिर हमें अधिकार की आवश्यकता क्यों पड़ती है, ये सारे पॉइंट्स को हमने ऑलरेडी डिस्कस कर रखा है। और साथ ही साथ हम मौलिक अधिकार के बारे में उसे कंटिन्यू कर रहे हैं। तो मौलिक अधिकार की अगर मैं बात करूँ तो मौलिक अधिकार टोटल आज के समय में कितने हैं, छः है। और पहले कितने थे, किसी को पता है तो बताओ आप। सेवन, गुड। तो आज के समय में कितने हैं, सात मौलिक अधिकार है। सा, सॉरी, आज के समय में छः है और पहले सात था। तो सातवां मौलिक अधिकार कौन सा था, संपत्ति का अधिकार। तो इसे क्या है, खत्म कर दिया गया, इसे कानूनी अधिकार बना दिया गया और छः मौलिक अधिकार है और इसे भाग भाग तीन में लिखा गया है। और आर्टिकल की अगर हम बात करें तो आर्टिकल चौदह से लेके बत्तीस तक हम मौलिक अधिकार के बारे में पढ़ते हैं, जो कि ऑलरेडी हमने आर्टिकल चौदह से लेके बाईस तक पढ़ रखा है। और इसमें दो मौलिक अधिकार है, पहला है समानता का और दूसरा अगर हम बात करें तो स्वतंत्रता का। तो ये दोनों जो है हमने पढ़ रखे हैं। तो अब हमें तीसरा पढ़ना है। तीसरा मौलिक अधिकार जो है शोषण के विरुद्ध अधिकार है और आर्टिकल तेईस से लेके चौबीस तक बात करने वाले हैं। तो लेट्स बिगिन, हम स्टार्ट करते हैं आज का टॉपिक। तो शोषण के विरुद्ध अधिकार, तीसरा मौलिक अधिकार जो है हमारा शोषण के विरुद्ध अधिकार है। तो आर्टिकल तेईस के बारे में हम देखने वाले हैं। आर्टिकल तेईस क्या कहता है, मानव व्यापार और बल प्रयोग द्वारा बेगारी, बंधुत्व, बंधुआ मजदूरी पर प्रतिबंध। जब भारत आज़ाद हुआ तब भारत के कई भागों में दासता और बेगार प्रथा प्रचलित थी। जमींदारों किसानों से काम करवाते थे परंतु उनको मजदूर नहीं देते थे। विशेषकर स्त्रियों को पशुओं की तरह खरीदा व बेचा जाता था। तो अगर बाल श्रम की बात करें या बंधुआ मजदूरों की बात करें तो आज़ादी के बाद की अगर या फिर पहले की बात करें तो मालिक वगैरह क्या होते थे, इनसे काम तो करवा लेते थे लेकिन क्या है इनको वेतन नहीं देते थे। वेतन के बदले थोड़ा बहुत उनको खाना वाना दे दिया या कम पैसे दे दिए बस। तो इसको क्या है ख़त्म कर दिया गया कि नहीं, जो व्यक्ति जैसा काम कर रहा है उसे उसके काम के अनुसार पैसा दिया जाए। और साथ ही साथ इसमें एक बात और कहा गया है कि इस यहाँ पे क्या है, जैसे हम पशुओं को, जैसे कोई भी पशु ले लो, गाय ले लो, भैंस ले लो, बकरी ले लो, जैसे पशुओं को हम क्या करते हैं, खरीदते हैं, बेचते हैं एक दूसरे के पास, तो ऐसे ही यहाँ पे महिलाओं को भी क्या करते थे, खरीदते थे, बेचे बेचते थे और बे, बेसिकली इनसे बा आ, मतलब मजदूरी करवाते थे फ्री में। तो ये जो है इसके ऊपर भी महिलाओं को बेचने से रोका जाए, तो इसके ऊपर भी बात की गई है। तो आर्टिकल तेईस ये कहता है। आर्टिकल चौबीस के बारे में हम बात करते हैं। आर्टिकल चौबीस कहता है, आपको स्क्रीन पे शो हो रहा होगा, आर्टिकल चौबीस जो है मैंने दो बार क्यों लिखा है, एग्जैक्टली मैंने दो बार इसलिए लिखा है क्योंकि इसमें दो बातें कही गई है, इसलिए दो तरीके से मैं आपको समझाने वाली हूँ। तो पहला है खदानों, कारखानों और खतरनाक कामों में बच्चों की माना चाहिए, जो कि खदान वगैरह हो गई, कारखाना हो गया, या फिर जोखिम भरा कार्य जो है वहाँ पे बच्चों को क्या है जाने से रोका जाए, ठीक है। तो इस चीज़ों को, इन चीज़ों के लिए बेसिकली बच्चों को क्या किया गया है, रोका गया है। अब अगर दूसरा आर्टिकल 24 का ही दूसरे अगर बात हम करें तो दूसरे में ये कहा गया है कि 14 साल से कम उम्र के बच्चे हैं उनसे क्या है जोखिम भरा काम ना करवाया जाए और ना ही खदान वगैरह में करवाए। अब जोखिम भरा काम कैसा हो गया, जैसे कि कोयले की फैक्ट्री में काम करवाना, या फिर अंडरग्राउंड में कोई फैक्ट्री है, या फिर मशीन किसी फैक्ट्री में बहुत बड़ी बड़ी लगी हुई है, खाद खदान कारखाने वगैरह हैं जिसके नीचे बच्चों को ना भेजा जाए, क्योंकि आपको पता है जो बड़ी बड़ी फैक्ट्री होती है उसमें क्या है बड़े लोग नहीं घुस सकते, लेकिन छोटे बच्चे होते हैं आसानी से उसके अंदर घुस जाते हैं, जिसके कारण वो बच्चे घुसते हैं तो उससे उनका जो बच्चा है वो क्या है उनके हाथ या फिर पैर चले जाते हैं। तो इसके लिए क्या है इसके ऊपर प्रतिबंध लगाया गया है। तो आर्टिकल तेईस और चौबीस आपको समझ में आ गया होगा। अब हम बात करते हैं आर्टिकल 25 से लेके 28 तक, और आर्टिकल जो 25 है वो नेक्स्ट अगला मौलिक अधिकार है। अगला मौलिक अधिकार कौन सा है, धार्मिक स्वतंत्रता का अधिकार। तो देखते हैं धार्मिक स्वतंत्रता का अधिकार। तो देखो धार्मिक, अब आपको पता चल गया होगा कि धार्मिक वर्ड से आपको थोड़ा बहुत कुछ कुछ समझ में आ रहा होगा कि ज़रूर मैं यहाँ पे किस चीज़ के बारे में बात करने वाली हूँ, धर्म के बारे में। एग्जैक्टली धर्म से रिलेटेड, जैसे हमने समानता में पढ़ा था ना कि व्यक्ति के साथ किसी भी तरीके से भेदभाव ना किया जाए, चाहे वो रंग के आधार पे हो या फिर जन्म के आधार पर या फिर वंश के आधार पर, तो या फिर अलग अलग स्थान पे रहने के, तो उनके साथ क्या है, किसी भी तरीके का भेदभाव ना किया जाए। तो यहाँ पे भी जो भारत में है धार्मिक स्वतंत्रता, मतलब कि भारत में किसी भी धर्म के लोग निवास कर सकते हैं और साथ ही साथ अपने धर्म को, धर्म के बारे में प्रचार प्रसार भी कर सकते हैं। इसलिए आपको पता होगा कि भारत जैसे देश में प्रत्येक धर्म का सम्मान किया जाता है, चाहे हिंदू, मुस्लिम, सिख, ईसाई, इसके अलावा भी बहुत सारे धर्म हैं, बौद्ध, जैन, तो सभी धर्म का क्या है, सम्मान किया जाता है भारत जैसे देश में। तो आर्टिकल 25 देखते हैं। आर्टिकल 25 क्या कहता है, अपने अपने धर्मों को मानने, पालन करने, प्रचार प्रसार करने का, मतलब कि अपने धर्म के बारे में उनको मानना, किसी भी धर्म को, और साथ ही साथ अपने धर्म का पालन करना, जो भी आपका पाठ पूजा है या फिर मंदिर में जाना, मस्जिद में जाना, गुरुद्वारे में जाना, या फिर जिस तरीके से आप अपना विधि विधान करना चाहते हैं उनका, या फिर अपने धर्म के बारे में प्रचार प्रसार करना चाहते हो, लोगों को जागरूक करना चाहते हो, अपने धर्म के बारे में बताना चाहते हो, तो वो भी आपको करने की स्वतंत्रता है। लेकिन इसके अंदर भी कुछ चीज़ें बात की गई है कि कानून के अंदर रह के ही करना है। ऐसा नहीं है कि आप किसी भी जगह पे रह रहे हो और मान लो घर में हो और आपके घर में मान लो कि कोई भी भगवान के नाम पे जागरण वगैरह हो रहा है और साथ में ही आपके कोई आस पड़ोस में पड़ोसी है जिसके घर में डेथ वगैरह हो गई है या फिर कोई बहुत ज़्यादा बीमार है और आप अपने धर्म के नाम पे इतना ज़्यादा लाउड स्पीकर में सब कुछ बजा भी रहे हो और साथ में कीर्तन वगैरह कर रहे हो, खुशियाँ मना रहे हो, तो ये आपके लिए गलत है। ये आपको नहीं, ये कोई भी धर्म आपको अनुमति नहीं देता है, ना ही धर्म अनुमति देता है और ना ही कोई कानून अनुमति देता है। तो कानून के दायरे में ही रह के अपने धर्म के बारे में प्रचार प्रसार भी करना है। तो आर्टिकल 25 आपको समझ में आ गया होगा। आर्टिकल 26 की अगर हम बात करते हैं, आर्टिकल 26 कहता है संगठित इकाइयों के रूप में धार्मिक तथा परोपकारी कार्य करने वाले संस्थानों की स्थापना करना। अब यहाँ पे क्या है, अपने धर्म के बारे में अगर क्या करना है, संगठित रूप से अपने धर्म के बारे में कुछ भी धर्म से रिलेटेड बनवाना चाहते हो, उससे संस्था वगैरह बनवाना चाहते हो, जैसे एनजीओ टाइप होता है वैसे ही धर्म के नाम पे आप कुछ बनवाना चाहते हो, तो इसकी भी स्थापना करने की आपको पूर्ण रूप से अधिकार दिए गए हैं। बस क्या करना है, कुछ का, कायदे कानून दिए गए हैं उसके अंतर्गत रह के ही करना है। ऐसा नहीं है कि आप किसी को नुकसान पहुंचा के किसी के घर, कोई घर में रह रहा है उनके घर को तोड़ ताड़ के उनको घर से वंचित करके उनकी ज़मीन ज़बरदस्ती हड़प के और उनको सिंपली आप बोल रहे हो कि हम यहाँ पे धर्म के नाम पे भगवान जी की मंदिर बनवा रहे हैं या फिर गुरुद्वारा बनवा रहे हैं, तो ये गलत बात है। ऐसा नहीं करना है। किसी आप कुछ भी करो अपने धर्म से रिलेटेड, लेकिन दूसरे बच्चों, दूसरे व्यक्ति को परेशान नहीं होनी चाहिए, किसी को भी परेशानी नहीं होनी चाहिए दूसरे व्यक्ति को आपके धर्म से। तो इस तरीके की धर्म, धार्मिक स्वतंत्रता आपको दी गई है। नेक्स्ट बात करते हैं, इसी में आर्टिकल 26 के बारे में बात कर लिया। आर्टिकल 27 देखिए क्या कहता है। आर्टिकल 27 कहता है धर्म प्रचार एवं धार्मिक संप्रदाय की देखरेख के लिए कर देने के लिए मजदूर मजबूर नहीं किया जाए। अब धर्म के लिए प्रचार प्रसार के लिए किसी भी व्यक्ति को, मान लो कोई व्यक्ति किसी मोहल्ले में रह रहा है और उस मोहल्ले में धर्म के नाम पे जागरण करवाया जा रहा है, ठीक है, तो जागरण करवाया जा रहा है, आप सबसे क्या कर रहे हो, ले रहे हो जितना भी कि हाँ मैं धर्म के नाम पे इस डेट को हम जागरण करवाएंगे तो इसमें आप पैसे दी। अगर उस व्यक्ति का मन है तो वो देगा, उसका मन नहीं है तो नहीं देगा। ऐसा नहीं है कि आप उनसे ज़बरदस्ती बोलोगे नहीं तुम्हें क्या करना है, अगर इस मोहल्ले में रहना है तो तुम्हें इसमें पैसा देना ही देना है। तो ऐसे आप किसी को भी ज़बरदस्ती नहीं कह कर सकते हो। आर्टिकल 27 ये कहता है। आर्टिकल अट्ठाईस अट्ठाईस के बारे में देखते हैं। किसी भी सरकारी शिक्षण संस्था में कोई धार्मिक शिक्षा नहीं दी जाएगी। अब क्या है, शिक्षा के क्षेत्र में बोला गया है किसी भी शिक्षा के क्षेत्र में एक स्पेसिफिक धर्म के बारे में नहीं नहीं दी जाएगी उससे रिलेटेड शिक्षा। जैसे मान लो हिंदू से रिलेटेड जो है, अगर किसी धर्म की बात कर रहे हैं यहाँ पे, ऐसा नहीं है कि लैंग्वेज यहाँ पे संस्कृत हो गया या फिर उर्दू हो गया, वो सारे तो स्कूल में दी जाती है, लेकिन धर्म से रिलेटेड सिर्फ धर्म के बारे में ही जागरूक करना या बच्चों को पढ़ाना ये नहीं कर सकते, ये इसके लिए मना किया गया है। आर्टिकल 28 ये कहता है। नेक्स्ट बात करते हैं हम, आर्टिकल 28 हमने बात कर लिया, 25 से 28 हमारा क्या था, धार्मिक स्वतंत्रता का अधिकार। अब अगला बात करते हैं संस्कृति एवं शिक्षा का अधिकार, जो कि 29 से लेके 30 तक है। तो संस्कृति और शिक्षा का अधिकार, तो इसमें दो आर्टिकल है, सॉरी दो आर्टिकल तो है ही, 29 और 30, और इसके साथ साथ ही हम दो के बारे में, संस्कृति के बारे में, साथ में शिक्षा से रिलेटेड पढ़ने वाले हैं। तो बात करते हैं आर्टिकल उनतीस क्या कहता है, भारत के किसी भी राज्य के नागरिकों को अपनी विशेष भाषा, लिपि या संस्कृति को बनाए रखने का अधिकार। भारत में किसी भी राज्य में व्यक्ति रह रहा है तो अपनी भाषा, जो उनकी मातृभाषा होती है या फिर उनकी संस्कृति है, रहन सहन है, खान पी खाने पीने का तरीका कुछ भी हो व्यक्ति का, तो वो क्या है अपने चीज़ों को बना के रख सकता है। ऐसा नहीं है तो उनको मना किया जाएगा। मान लो कोई उड़ीसा का है। अब वो क्या कर रहा है, उड़ीसा के लोग जो हैं दिल्ली में आके रह रहे हैं। दिल्ली में आपको पता है हिंदी बोला जाता है मुख्य रूप से, तो हिंदी क्या है आप बोलो, लेकिन आपका मन है तो बोलो, अगर आपको उड़िया बोलने का मन है तो आप उड़िया भी बोल सकते हो। ऐसा नहीं है कि आपको आपके धर्म को, आप आपकी लैंग्वेज को मना करेंगे कि, कि तुम दिल्ली में रह रहे हो तो आप इस भाषा का प्रयोग नहीं कर सकते हो। किसी भी राज्य में रह रहे हो तो आप अपनी भाषा, लिपि या संस्कृति को बना के रख सकते हो, या फिर अपने त्यौहार को भी सेलिब्रेट कर सकते हो। जैसे कि आपको पता है बहुत सारे ऐसे त्यौहार होते हैं जो क्षेत्रीय होते हैं, विशेषकर क्षेत्र में मनाए जाते हैं, तो वो त्यौहार भी आप क्या कर सकते हो, सेलिब्रेट कर सकते हो। ये संस्कृति से रिलेटेड है। अब देखते हैं आर्टिकल 30 क्या कहता है। इसके अंतर्गत भाषा, धार्मिक अल्पसंख्यकों को शिक्षा संस्थाओं की स्थापना तथा उसके प्रशासनों को चलाने का अधिकार। अब इसके अंदर क्या बोला गया है कि भाषा तथा धार्मिक अल्पसंख्यकों को शिक्षा संस्थाओं की स्थापना और प्रशासन, मतलब शिक्षा से रिलेटेड आप कुछ भी करना चाहते हो तो आपको क्या है, संस्था वगैरह या स्कूल वगैरह या कोई इंस्टीट्यूशन वगैरह चलाना चाहते हो तो वो भी आपको अधिकार दिया गया है और अपनी मनपसंद शिक्षा व संस्था की संस्था की स्थापना कर सकते हो। तो हमने आर्टिकल 30 तक बात कर लिए हैं। तो लास्ट मौलिक अधिकार है सार्वजनिक उपचारों का अधिकार, जो कि आर्टिकल 32 में बात किया गया है। तो अब हम बात करते हैं 32 और लास्ट है ये और मोस्ट इम्पॉर्टेंट है ये ये मौलिक अधिकार, क्योंकि अब तक हमने जितना भी पढ़ा है उसी का ये लास्ट है। तो इसमें क्या बातें की गई है, जैसे कि हमने जितने भी मौलिक अधिकार बात किए गए हैं तो इन सब की रक्षा करता है सार्वजनिक उपचारों के अधिकार। उपचारों से आपको समझ में आ रहा होगा कि उपचार करना, ट्रीटमेंट करना, अगर आपको चोट लग गया है तो उस पर मलहम पट्टी करना। तो ये इस पे देखते हैं क्या है मलहम पट्टी का कार्य। संविधान के जनक डॉक्टर अंबेडकर ने इस अधिकार को संविधान का हृदय आत्मा की संज्ञा दी है। इसके अंतर्गत न्यायालय कई विशेष आदेश जारी करते हैं जिन्हें रिट कहते हैं। तो डॉक्टर बी आर अंबेडकर जी ने सार्वजनिक उपचारों के अधिकार को हृदय या तो आत्मा की संज्ञा दी गई है कि ये जो है सार्वजनिक उपचारों का अधिकार है वो हृदय के समान है, आत्मा के समान है विशेषकर। और क्या है ये जो है इसके अंतर्गत न्यायालय जो है कुछ ऐसी चीज़ें जारी करते हैं जिसके माध्यम से हम अपने मौलिक अधिकार को बचा सकते हैं, जिन्हें हम क्या कहते हैं, रीट कहते हैं। तो रीट के बारे में देखते हैं, रीट कितने तरीके के होते हैं। तो रीट मुख्य रूप से पांच तरीके के होते हैं। पांच तरीके के कौन-कौन से होते हैं ये हम बात करने वाले हैं।
पहला है हमारा बंदी प्रत्यक्षीकरण, पहला हमारा है बंदी प्रत्यक्षीकरण, दूसरा है परमा आदेश, और तीसरा है प्रतिच्छेद, चौथा है अधिकार परीक्षा, और पांचवा है उत्प्रेक्षण, और छठा है हमारा सावधानिक उपचारों का अधिकार। तो ये ये तो हमारा गलती से तो ये तो हमारा मौलिक अधिकार है, तो ये वाला हमारा नहीं है। तो ये मुख्य रूप से पांच है उत्प्रेक्षण तक। तो ये पांच जो है रीट, इसके बारे में हम पढ़ने वाले हैं। पहला बंदी प्रत्यक्षीकरण, दूसरा परमादेश, तीसरा प्रतिषेध, और चौथा अधिकार परीक्षा, और पांचवा हमारा क्या है बताइए? पांचवा हमारा है उत्प्रेक्षण। गुड। और ये छठा नहीं है, ये गलती से यहाँ पे लिख के आए, तो इसे आप मत याद कीजिए। तो ये पांच होते हैं रीट। पांचों रीट का नाम बेसिकली आपको याद होना चाहिए। तो थोड़ा थोड़ा सा मैं आपको बता देती हूँ पांचों रीट जो है किस किस में कौन कौन सी बात की गई है। तो पहला हमने बात किया है बंदी प्रत्यक्षीकरण। तो बंदी प्रत्यक्षीकरण के बारे में हम बात करते हैं। बंदी प्रत्यक्षीकरण क्या होता है? तो बंदी प्रत्यक्षीकरण के द्वारा क्या है, किसी भी गिरफ्तार व्यक्ति को न्यायालय के सामने प्रस्तुत किए जाने का आदेश जारी करता है कि कोई भी व्यक्ति क्या है, गिरफ्तार हुआ है तो उसे क्या है न्यायालय में प्रस्तुत किया जाए, और साथ ही साथ उस व्यक्ति को गैर कानूनी या संतोषजनक ना हो तो न्यायालय व्यक्ति को छोड़ने का भी आदेश देता है। तो मुख्य रूप से बंदी प्रत्यक्षीकरण में बंदी बनाना मतलब कि आपने किसी को बंदी बना रखा है तो उसको क्या करना है, न्यायालय में पेश करना, यानी कि हिरासत में ले रखे हो तो उसको न्यायालय में पेश कराना, और साथ ही साथ न्यायालय का फर्ज बनता है कि उस उस व्यक्ति ने जिस जो व्यक्ति डंडे मतलब गिरफ्तार किया गया है वो व्यक्ति किसी भी तरीके का गुनाह नहीं किया है तो उसको छोड़ना, ठीक है, बंदी प्रत्यक्षीकरण। दूसरा परमा आदेश। परमा आदेश से मतलब आपको समझ में आ रहा होगा कोई किसी तरीके का इसमें क्या किया जा रहा है, आदेश दिया जा रहा है जिसका पालन करना है। तो यह आदेश उन परिस्थितियों में जारी किया जाता है जब न्यायालय को लगता है कोई सार्वजनिक पदाधिकारी अपने कानून व कर्तव्यों का पालन नहीं कर रहा है, जिससे किसी का मौलिक अधिकार प्रभावित ना हो। तो यहाँ पे क्या है, ऐसे आदेश जारी किए जाते हैं जिसमें क्या है, व्यक्ति कोई भी कानून का प्रयोग नहीं कर रहा है, मतलब जो कानून कर, कानून व कर्तव्य बताया गया है किसी व्यक्ति को, मान लो कोई पुलिस वाला है तो पुलिस को काम दिया गया है, क्या काम करना है उसको पूर्ण रूप से निष्पक्ष रूप से देखना केस को। अगर वो अपना काम नहीं कर रहा है तो वो परमा आदेश जो है जारी, मतलब परमा आदेश जारी किया जाएगा और इससे उसको उस पे फिर कार्यवाही जो भी किया जाएगा, फिर उस उसके कार्यवाही करने के बाद उनका जो व्यक्ति का क्या है, इसमें मौलिक अधिकार हनन होता है, क्योंकि उस व्यक्ति का किसी भी तरीके का बातों को नहीं माना जाता है, ठीक है। तीसरा हम देखते हैं प्रतिच्छेद। प्रतिच्छेद के अंदर क्या होता है, प्रतिच्छेद लेख भी बोलते हैं या फिर प्रतिच्छेद भी बोलते हैं। जब कोई निचली अदालत में अपने अधिकार क्षेत्र को अतिक्रमित कर किसी मुकदमे की सुनवाई करती है तो ऊपर की अदालत उसे ऐसे करने से रोकने के लिए निषेधाज्ञा या फिर प्रतिच्छेद लेख जारी करता है। तो यहाँ पे क्या है, लेख, यानी कि जैसे हम कोई लेख लिखते हैं, लेटर वगैरह लिखते हैं, निबंध वगैरह लिखते हैं, तो इसमें क्या है, निचली, निच सर्वोच्च है, उसके बाद उच्च है न्यायालय, तो सर्वोच्च। तो अगर निचली अदालत जो है वो क्या है, किसी तरीके का काम जो है मान लो वो सही तरीके से नहीं कर रहे हैं या फिर वो केस को सॉल्व नहीं कर पा रहे हैं, तो वो ऊपरी अदालत जो है वो जारी कर सकते हैं कि इस केस को क्या किया जाए, हमारी ऊपर की अदालत में भेजा जाए, या फिर मैं आपको इस काम से करने के लिए रोकता हूँ। चौथा हम बात करते हैं अधिकार प्रछा, अधिकार प्रछा की बात करते हैं। जब न्यायालय को लगता है कि कोई व्यक्ति ऐसे पद पर नियुक्त हो गया है जिस पद का, जिस पद पर उसका कोई कानूनी अधिकार नहीं है, तब न्यायालय अधिकार पृच्छा जारी करती है और व्यक्ति को उस पद से कार्य करने से रोकती है। तो अधिकार पृच्छा में मतलब कि अधिकार तो क्या है, इसके अंदर व्यक्ति को किसी भी तरीके का, मान लो कोई क्या कर रहा है, आ, किसी की जॉब लग गई, उसने क्या किया, घूस वगैरह दे के लगा, लगा लिया। अब पता चल रहा है उस पोस्ट पे तो वो लग गया, लेकिन उस पोस्ट के काबिल वो नहीं है, उसे वो सब पता ही नहीं है क्या होता है। तो इस सिचुएशन में न्यायालय जो है इस चीज़ को करने से उस व्यक्ति को रोक सकता है। लास्ट हम देखते हैं उत्प्रेक्षण। उत्प्रेक्षण है जब कोई निचली अदालत या सरकारी अधिकारी बिना अधिकार के कोई कार्य करता है, कोई भी कार्य करता है, तो न्यायालय उसे समक्ष विचाराधीन मामलों को उससे लेकर उत्प्रेक्षण द्वारा ऊपर की अदालत या संप्रेक्षण अधिकारी को हस्तांतरित कर देता है। कि जब निचली अदालत किसी भी तरीके का केस वगैरह देख रही है, किसी तरीके का कार्य कर रही है, उसे नहीं लग रहा है कि हाँ ये नहीं कर पा रहा है, तो उस चीज़ों को करने के लिए अपनी अदालत में बुला सकता है। तो प्रतिच्छेद लेख में थोड़ा सा हमने देखा था कि इसमें क्या है, उस काम को करने से रोक सकता है और इसमें क्या है, अपने पास बुला सकता है। तो ये बंदी प्रत्यक्षीकरण बेसिकली आपको नाम याद रखना है, आपके जो है रीट पूछ लेंगे, रीट कितने होते हैं, तो रीट आपको ध्यान रखना है टोटल कितने होते हैं, पांच होते हैं। बंदी प्रत्यक्षीकरण, परमा आदेश, प्रतिच्छेद, अधिकार पृच्छा और उत्प्रेक्षण। तो ये पांच रीट के आपको नाम याद रखना है।
इसके बाद अगर हम बात करें, नेक्स्ट लेक्चर में हम बात करेंगे, थर्ड लेक्चर में बात करेंगे। अब अब इतना ही आज के लिए। घर पर रहिए, सुरक्षित रहिए और पढ़ाई करते रहिए। Bye bye, take care.